नमस्कार दोस्तों, R.T. LECTURES के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे spleenoportovenography special investigation को, जो एक प्रकार का इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिकल प्रोसीजर है, जिसके अंदर डायग्नोसिस के साथ में जो पोर्टल सिस्टम के अंदर किसी प्रकार की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल अबनॉर्मलिटीज होती है उनको भी ट्रीट किया जाता है। इंटरवेंशनल रेडियोलॉजी में ये प्रोसीजर किया जाता है। तो इस प्रोसीजर को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियो लेक्चर्स की नोटिफिकेशन से आप अपडेट रहें। तो आइए बात करते हैं सबसे पहले हम spleenoportovenography special investigation के इंट्रोडक्शन के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है कि इसका जो नेम है spleenoportovenography, स्प्लीन, स्प्लीनो का जो मीनिंग है वहाँ पर स्प्लीन से निकल के आता है एंड पोर्टो का मतलब है यहाँ पर portal venous system and venography का मतलब है उसकी वेन्स की स्टडी करना। यानी कि स्प्लीन यहाँ पर क्या किया जाता है, स्प्लीन को पंक्चर करके वहाँ पर कॉन्ट्रास्ट जो पोर्टल सिस्टम है उसके अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है, तो इसलिए इसको नाम दिया गया है spleenoportovenography. तो इस प्रकार से इसको हम परिभाषित कर सकते हैं कि ये radiographic study of the hepatic portal venous system by injecting radiopaque contrast media through the percutaneous splenic puncture into it and to diagnose structural and functional abnormalities of the hepatic portal venous system. मतलब ये है कि रेडियोग्राफिक जो हेपेटिक पोर्टल वीनस सिस्टम है उसकी हम रेडियोग्राफी करते हैं। यहाँ पर जो रेडियोपेक कॉन्ट्रास्ट मीडिया है उसको परक्यूटेनियसली स्प्लेनिक पंक्चर के थ्रू, मतलब स्किन को पंक्चर करके स्प्लीन के अंदर निडल को इंजेक्ट इंसर्ट किया जाता है। उसके बाद में वहाँ पर स्प्लेनिक वेन में कॉन्ट्रास्ट मीडिया का इंजेक्शन किया जाता है एंड आफ्टर then जो भी जो हेपेटिक पोर्टल वीनस सिस्टम है उसकी स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल अबनॉर्मलिटीज को यहाँ पर जांचा जाता है। इसके अंदर लोकेट किया जाता है सबसे पहले यूएसजी मशीन की सहायता से स्प्लीन को, एंड स्प्लीन की लोकेशन देखने के बाद उस साइट को वहाँ पर क्लीन किया जाता है, आयोडीन सॉल्यूशन से स्क्रैबिंग की जाती है। उसके बाद में वहाँ पर एनेस्थीसिया अप्लाई करके, एनेस्थीसिया अप्लाई करने के बाद में जो भी नीडल होती है स्पाइनल नीडल, उसको वहाँ पर स्किन के उस इस पंक्चर साइट के ऊपर वहाँ पर पंक्चर किया जाता है उस नीडल के थ्रू स्किन को, एंड उसके बाद में जो नीडल होती है उसको इंसर्ट किया जाता है स्प्लीन स्प्लीन के अंदर, यानी स्प्लीन को पंक्चर किया जाता है एंड इस उस नीडल को स्प्लीन के पल्प तक के जो रीजन होता है वहाँ तक उसको इंसर्ट किया जाता है एंड आफ्टर देन कॉन्ट्रास्ट का इंजेक्शन किया जाता है जो कॉन्ट्रास्ट फॉलो अप करता है स्प्लेनिक वेन को एंड पोर्टल सर्कुलेशन को। तो इस प्रकार से जो कॉन्ट्रास्ट है स्प्लेनिक वेन, स्प्लेनिक पल्प से स्प्लेनिक वेन में जाता है and after then portal circulation के अंदर वो एंट्री करता है। उसके बाद में इसकी रेडियोग्राफिक इमेज हम यहाँ पर लेते हैं। तो आइए बात करते हैं किस प्रकार से, जैसे हमने यहाँ पर, जैसे ये स्किन है, यहाँ पर स्किन नीडल इंसर्ट करते हैं इस स्प्लीन के पल्प तक। स्किन, ये स्किन है, हमने यहाँ पर क्या है, स्किन को पंक्चर किया है, ठीक है, यहाँ पे इस साइड पे स्किन को पंक्चर करके इस जो नीडल के थ्रू नीडल को यहाँ पर स्प्लेनिक पल्प के अंदर इंसर्ट किया जाता है एंड स्प्लेनिक पल्प के अंदर हम कॉन्ट्रास्ट का इंजेक्शन करते हैं। वो कॉन्ट्रास्ट स्प्लेनिक वेन के थ्रू यहाँ पर पोर्टल सर्कुलेशन के अंदर एंटर करता है और उसके बाद इसकी रेडियोग्राफिक इमेज ली जाती है हेपेटिक पोर्टल वीनस सिस्टम की। नेक्स्ट, इसके बाद बात करते हैं हम इसकी एनाटमी की। हमने परिचय की बात कर ली, इंट्रोडक्शन की बात कर ली है। हम देन हम समझेंगे इसकी एनाटमी को। हेपेटिक पोर्टल सिस्टम की एनाटमी क्या है। तो हेपेटिक पोर्टल सिस्टम बना होता है हेपेटिक पोर्ट, पोर्टल वेन के द्वारा और उसकी जो सहायक वेन्स होती है उनके द्वारा, यानी ट्राइब्यूटरीज के द्वारा। तो सहायक वेन कौन कौन सी है इसकी? पोर्टल सिस्टम की जो मुख्य वेन होती है वो तो है हेपेटिक पोर्टल वेन, ठीक है। और यहाँ पर जो हेपेटिक पोर्टल वेन होती है वो बनती है मुख्यतः कन जो सुपीरियर मेजेंट्रिक वेन होती है एंड स्प्लेनिक वेन है, इन दोनों के कन्वर्जेंस से यहाँ पर हेपेटिक पोर्टल वेन का निर्माण होता है। इंफीरियर मेजेंट्रिक वेन कनेक्टेड होती है स्प्लेनिक वेन के थ्रू, जैसा आप देख सकते हैं इसके अंदर ये है इंफीरियर मेजेंट्रिक वेन एंड ये है superior mesenteric vein. Superior mesenteric vein directly जो हेपेटिक पोर्टल वेन है उससे कनेक्ट हो रही है एंड जो इंफीरियर मेजेंट्रिक वेन है वो डायरेक्टली हेपेटिक पोर्टल वेन से ना कनेक्ट होकर वो कनेक्ट होती है स्प्लेनिक वेन से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसके बाद जो हेपेटिक वर्ड होता है वो हमारे लीवर से रिलेटेड होता है, आपने सुना होगा। इसलिए जो हेपेटिक पोर्टल वेन है वो इसका जो मुख्य काम होता है वो एक एक प्रकार की ब्लड वेसल्स होती है। इसका मुख्य काम होता है न्यूट्रिएंट रिच ब्लड होता है, उसको स्टमक, इंटेस्टाइन्स या small and large intestine, pancreas, spleen, इनसे क्या करती है, न्यूट्रिएंट रिच ब्लड को लेकर आती है ये हेपेटिक पोर्टल वेन और उसको लीवर के अंदर भेजती है एंड लीवर में इसका फिल्ट्रेशन होता है और प्रोसेसिंग होती है।
और लीवर में जो फूड्स के न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनका डिपोजिशन भी होता है, स्टोरेज भी होता है वहाँ पर। और इसी के साथ में जो इनके द्वारा आने वाले जो टॉक्सिन्स पदार्थ होते हैं stomach, intestine, pancreas and spleens के द्वारा, तो उसको भी ये क्या करती हैं, डिलीवर करती हैं लीवर को। तो वहाँ पर क्या होता है, इनका केमिकली मॉडिफिकेशन होता है इन टॉक्सिन्स का, यानी जिस जिस प्रोसेस के द्वारा इनका जो केमिकल्स केमिकली मॉडिफिकेशन होता है उसे अपन कहते हैं डिटॉक्सिफिकेशन। यानी जो टॉक्सिन्स मटेरियल्स होते हैं उनको डिटॉक्सीफाई करना मुख्य काम होता है यहाँ पर लीवर का। And then the hepatic vein carry blood to the heart through the systemic circulation. उसके बाद में लीवर से एक वेन निकलती है जिसे अपन कहते हैं लीवर की हेपेटिक वेन। उस हेपेटिक वेन से जो ब्लड फिल्टर हुआ है उसको सिस्टमिक सर्कुलेशन के अंदर पहुंचा दिया जाता है, यानी हार्ट के अंदर सिस्टमिक सर्कुलेशन के थ्रू हार्ट के अंदर उसको पहुंचा दिया जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक आरेख डायग्राम से आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टमक एंड जो इंटेस्टाइन्स थी उनके द्वारा जो न्यूट्रिएंट रिच ब्लड था उसको superior and inferior mesenteric veins के अंदर सप्लाई किया जाता है एंड उसके बाद में ये ब्लड सप्लाई किया जाता है हेपेटिक पोर्टल वेन के अंदर। हेपेटिक पोर्टल वेन इसको भेजते हैं लीवर की साइनोसोइड्स के अंदर, वहाँ पर इसकी डिटॉक्सिफिकेशन की एंड जो इसकी प्रोसेसिंग्स होती हैं फिल्ट्रेशन की एंड स्टोरेज की, वो यहाँ पर कंप्लीट होती है। उसके बाद में जो ब्लड है हेपेटिक वेन में जाता है और हेपेटिक वेन के थ्रू इंफीरियर वेना कावा में जाता है and inferior vena cava directly connected होता है हार्ट से। तो इस प्रकार से जो ब्लड का सर्कुलेशन है इस यहाँ पर होता है। देन हम बात करते हैं इसके इंडिकेशंस की, यानी ये प्रोसीजर कब किया जाता है। To demonstrate to demonstrate prior to the operation और सर्जरी। ऑपरेशन या सर्जरी से पहले इसको किया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हेपेटिक पोर्टल वीनस सिस्टम की एनाटॉमी को चेक करने के लिए जी किन पेशेंट्स के अंदर जिनके जिनको हेपेटिक जो पोर्टल हाइपरटेंशन यानी जो पोर्टल सिस्टम है उसके अंदर अति तनाव की स्थिति होती है, उन पेशेंट्स की एनाटॉमी को देखा जाता है before the operation and surgery. To evaluate the patency of portal systemic anastomosis. Portal जो वीनस सिस्टम होता है उसकी जो एनाटॉमी होती है, उसका अनास्टोमोसिस होता है सिस्टम सिस्टम का, उसको भी इवेलुएट कर सकते हैं हम यहाँ पर, उसकी पेटेंसी को भी। And to evaluate splenic and hepatic trauma, spleen का ट्रोमा हो या लीवर का ट्रोमा, उसको भी हम यहाँ पर इवेलुएट कर सकते हैं। एंड हेपेटिक वेन थ्रोम्बोसिस, यानी कि जो हेपेटिक वेन है उसके अंदर क्लोट बन जाए है ब्लड के कारण, तो उस कंडीशन को हम यहाँ पर डायग्नोस कर सकते हैं। साथ ही वहाँ पे स्ट्रक्चर यानी उसका संकरापन हो जाता है, उसको भी हम यहाँ पर डायग्नोस कर सकते हैं। और साथ ही वहाँ पर किसी प्रकार का ब्लॉकेज होता है तो उसको भी यहाँ पर डायग्नोस किया जाता है। देन हम बात करते हैं इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस की, यानी ये प्रोसीजर कब नहीं किया जाता है। जैसे कि सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी हो, कॉन्ट्रास्ट मीडिया से एलर्जी हो पेशेंट को, ग्रोस स्प्लीनोमेगैली यानी स्प्लीन का एनलार्जमेंट बहुत अत्यधिक हो, recent surgery of spleen, spleen की हाल ही में सर्जरी हुई हो, एंड ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स, ब्लीडिंग से रिलेटेड डिसऑर्डर्स हो पेशेंट को। तो इन सभी कंडीशंस के अंदर इस प्रोसीजर को कॉन्ट्राइंडिकेट नहीं किया जाता है, यानी इस प्रोसीजर को नहीं करते। ठीक है, नेक्स्ट बात करें कॉन्ट्रास्ट मीडिया की, तो कौन सा कॉन्ट्रास्ट मीडिया यहाँ पर यूज़ किया जाता है, वो है यहाँ पर iodinated water soluble contrast media, वो भी होना चाहिए उसकी ऑस्मोलरिटी लो, यानी कि लो ऑस्मोलर कॉन्ट्रास्ट मीडिया, जिसकी ऑस्मोलरिटी लगभग होनी चाहिए 370 मिलीग्राम आयोडीन प्रति एमएल के हिसाब से। ठीक है, डोज की बात करें यहाँ पर तो इसकी लगभग 50 एमएल डोज यहाँ पर यूज की जाती है। इसका एग्जाम्पल है ओमनीओपेक आयोहेक्सोल, जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इसके इसके इक्विपमेंट की, यानी कौन से इक्विपमेंट्स इस प्रोसीजर के ड्यूरिंग हमें रिक्वायरमेंट होती है, जिनके अंदर है fluoroscopy unit with IITV system, image intensifier TV system के साथ में, एंड यूएसजी मशीन जो कि लीवर की पोजीशन को लोकेट करने के लिए चाहिए होती है, spot film device, x-ray cassette, iodine solution जैसे Betadine, and local and general anaesthesia according to requirement, gauze pieces, surgical blade, bandage, injection diazepam, arterial catheter, spinal needle. तो ये सभी इक्विपमेंट्स हमें रिक्वायर होते हैं इस प्रोसीजर के दौरान। देन हम बात करें पेशेंट के प्रिपरेशन की, यानी कि पेशेंट को किस प्रकार से तैयार किया जाता है बिफोर द एग्जामिनेशन. एग्जामिनेशन से पूर्व पेशेंट की पाँच से छः घंटे फास्टिंग रखी जाती है। पेशेंट की बाउल की प्रिपरेशन के लिए पेशेंट को लग्जेटिव्स दिए जाते हैं एंड पेशेंट्स के जब डिपार्टमेंट में आता है तो उसके क्लॉटिंग फैक्टर्स की रिपोर्ट को चेक किया जाता है। उसके बाद में पेशेंट के कुछ टेस्ट परफॉर्म करवाए जाते हैं, यानी पेशेंट के कुछ टेस्ट करवाए जाते हैं जिनके अंदर है ब्लीडिंग टाइम है, क्लॉटिंग टाइम है, प्रोथ्रोम्बिन टाइम है, लीवर फंक्शन टेस्ट है, आयोडीन सेंसिटिविटी टेस्ट है और उसके यूएसजी टेस्ट है होल एब्डोमेन। तो ये सभी टेस्ट पेशेंट के करवाए जाते हैं और जैसे ही पेशेंट के ये सभी टेस्ट आते हैं उनको चेक किया जाता है एंड आफ्टर देन उसके किसी भी प्रकार के जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट से आर्टिफैक्ट ज्वेलरी वगैरह होती है उसको रिमूव किया जाता है और उसको एक ओटी का स्टेराइल गाउन पेशेंट को पहनने को दिया जाता है और पेशेंट से एक सहमति पत्र पे साइन करवा लिया जाता है और उसके बाद पेशेंट को एक डाइजेपेम का इंजेक्शन इंजेक्ट किया जाता है।
ये एक प्री मेडिकेशन होती है पेशेंट की, बिकॉज इससे जो पेशेंट की एंजाइटी है उसको हम यहाँ पर दूर कर सकते हैं, यानी घबराहटपन होता है पेशेंट के अंदर, उसको दूर करने के लिए। तो प्रोसीजर या टेक्निक की बात करें हम यहाँ पर, तो किस प्रकार से इस प्रोसीजर को आगे बढ़ाया जाता है। तो पेशेंट को सबसे पहले सुपाइन पोजीशन में फ्लोरोस्कोपिक टेबल के ऊपर लेटा दिया जाता है। उसके बाद में जो उसकी स्प्लीन होता है उसको यूएसजी मशीन की सहायता से लोकेट किया जाता है, उसकी स्प्लीन की पोजीशन को। उसके बाद में जो पोजीशन हमने स्प्लीन की जो साइट हमने जो लोकेट की थी, पंक्चर साइट हमने लोकेट की थी, तो उस पंक्चर साइट को केयरफुली बीटाडिन सॉल्यूशन से उसकी स्क्रबिंग की जाती है, केयरफुली उसको क्लीन किया जाता है स्क्रबिंग करके। और उसके बाद में स्क्रबिंग के बाद में एक लोकल अनस्थीसिया को इंजेक्ट किया जाता है उस पंक्चर साइट के ऊपर। उस, उसके बाद में पेशेंट को मिल्ड इंस्पिरेशन के दौरान उसकी श्वास को रोकने के लिए कहा जाता है। मतलब धीरे धीरे जब पेशेंट श्वास लेता है तो उस दौरान जैसे ही पेशेंट श्वास अंदर लेता है तो पेशेंट को श्वास रोकने के लिए कहा जाता है। और उस दौरान पेशेंट की जो नीडल होती है उसको इनवर्डली यानी अंदर की तरफ थोड़ा ऊपर की ऊपर करते हुए इंजेक्शन जो नीडल होती है उसको इंजेक्ट किया जाता है और उसको स्प्लेनिक हाइलम के रीजन तक वहाँ पर इंसर्ट किया जाता है। लगभग नीडल का लगभग साढ़े सात सेंटीमीटर यहाँ पर उसको इंसर्ट कर दिया जाता है। और ये जो प्रोसीजर होती है ये एसेप्टिक कंडीशंस के अंदर की जाती है। नेक्स्ट जो इसके बाद में जैसे ही हमने नीडल को इंसर्ट किया तो नीडल से हम उसके बाद में या तो यहाँ पर कैथेटर का भी हम यूज कर सकते हैं नीडल के अलावा। अगर हम नीडल यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे फिर उसके बाद में जो सीरिंज है उसको कनेक्ट करते हैं फिफ्टी एम एल कॉन्ट्रास्ट लेके, और उस कॉन्ट्रास्ट को हम यहाँ पर टेन एम एल प्रति सेकंड के हिसाब से फ्लोरोस्कोपिक गाइडेंस के अंदर उसको इंजेक्ट करते हैं स्प्लेनिक पल्प के अंदर। स्प्लेनिक पल्प से क्या होता है, जो कॉन्ट्रास्ट जैसे ही स्प्लेनिक वेन के थ्रू जो हेपेटिक पोर्टल वीनस सिस्टम है उसके अंदर एंटर करता है तो उसके जस्ट बाद जैसे ही कॉन्ट्रास्ट इंजेक्शन किया हमने उसके जस्ट बाद में हम क्या है इमेज लेना स्टार्ट कर देते हैं। वो इमेज लेते हैं वन इमेज पर सेकंड के हिसाब से, एब्डोमेन की सुपाइन पोजीशन में लेते हैं और वो लगभग एट सेकंड तक ये इमेज टेकन आउट करते हैं। और जो एक्सपोजर्स लिए किए जाते हैं, जब पेशेंट एक्सप्रेस एक्सप्रेशन करता है और उस उस दौरान पेशेंट के जो श्वसन है, ब्रीदिंग है, उसको सस्पेंडेड रखा जाता है और उसके बाद में ही यहाँ पर एक्सपोजर दिए जाते हैं, ठीक है, यानी फिल्म एक्सपोज की जाती है। देन इसके बाद हम बात करते हैं इसके कॉम्प्लिकेशंस की, यानी कौन-कौन से यहाँ पर कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। कॉन्ट्रास्ट मीडिया से हाइपर सेंसिटिविटी हो सकती है, और कभी कभार क्या होता है कि कुछ पेशेंट्स जिनके अंदर ओबेसिटी यानी मोटापा होता है, या फिर जिनके अंदर सीवियर स्वेलिंग यानी इडेमा होता है, या फिर इन्फ्लामेशन की कंडीशन होती है जिसे हम सेलुलाइटिस कहते हैं, तो इन कंडीशंस के अंदर जो पेशेंट के जो वेन्स होती है, वीनस सिस्टम है, उसको असेस कर पाना यानी जांच कर पाना डिफ़िकल्टी होता है। तो इस प्रकार के जो कॉम्प्लिकेशंस हैं यहाँ पर हो सकते हैं। देन हम बात करें इसके आफ्टर केयरिंग की, पेशेंट की क्या आफ्टर केयरिंग होती है। इमेज, प्रॉपर इमेज लेने के बाद निडल को उस स्थान से हटा लिया जाता है और वहाँ पर ड्रेसिंग कर लिया जाता है। ड्रेसिंग के, प्रॉपर ड्रेसिंग के बाद में वहाँ पर एक बैंडेज अप्लाई कर दिया जाता है। उसके बाद में पेशेंट की observe, observe patient and if there is any sign of allergic reaction, patient को ऑब्जर्व किया जाता है। अगर वहाँ पर किसी प्रकार का एलर्जिक साइन है, एलर्जिक रिएक्शन है, तो हमें आवश्यकता होती है उनको असेस करने की। और साथ ही जो वाइटल साइंस होते हैं पेशेंट को, उनको भी असेस किया जाता है। अगर एलर्जिक साइंस होते हैं तो तुरंत फिजिशियंस के द्वारा वहाँ पर क्या उसको ट्रीट किया जाता है, एंटी एलर्जिक मेडिकेशन दी जाती है एंड उसके बाद में पेशेंट को अप्रोप्रिएट वार्ड के अंदर शिफ्ट किया जाता है। तो स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो लेक्चर यहीं पे कंप्लीट होता है। तो कैसी लगी वीडियो लेक्चर आपको? अगर अच्छी लगी तो वीडियो लेक्चर को लाइक करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियो लेक्चर्स की नोटिफिकेशन से आप अपडेट रहें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर। Thank you so much.